गुड मॉर्निंग फ्रेंड्स आप आईएस डेली करेंट अफेर एंसेक्यूर डिसकुसन में आपका स्वागत है UPSC हर साल 30 से 35 कुष्चन करेंट अफेर के रूप में पूछती है जो 25 अलग-अलग आयामों से होते हैं जिने हमने कुछ सालों के कुईस्चन पेपर को एनलाईज करने में पाया है इन कुईस्चन को कुछ महत्तरपुन स्रोत जैसे दहिंदो, मिंट, P.I.B, इंडिन एक्स्प्रेस, बिजनस स्टैंडर्ड, राज्यसभार, टीबी, इत्यादी से पूछे जाते हैं हम भी इन्ही कुछ महत्तरपुन स्रोतों से आपके लिए करेंट अफेर के टॉपिक लेकर आते हैं MCQ के रूप में उसे आपके साथ डिसकसन करते हैं ये जुलाई महीने का हमारा 11 वा डिसकसन वीडियो है, चलिए हम आज का अपना डिसकसन सुरू करते हैं हमारे डिसकसन का पहला प्रस्ण क्या कहता है, गोल्डन बर्ड विंग के संबंध में निमलिखित कथनों पर विचार करें दो कथन दिये गए हैं, आपको सही कथन की पाचान करनी है आप हमारे इस डिसकसन को जीएस पेपर 3 के भारते विविधता से जोड़ कर देख सकते हैं, पर्यावरन से जोड़ कर देख सकते हैं पहला कथन क्या कहता है, यह यानि कि गोल्डन बर्ड विंग हिमालई छेतर में भारत की सबसे बड़ी तितली के प्रजाती है फ्रेंड्स यह गलत है, क्योंकि गोल्डन बर्ड विंग जो है, वो भारत के दक्षनी हिस्सों में विशेस रूप से पस्चमी घाट में पाया जाता है हला कि यह सबसे बड़ी तितली होने का दरजा 88 सालों के बाद दिया गया है अगर हम बात करें हिमालई छतर में पाये जाने वाले सबसे बड़े तितली के प्रजाती का तो यह डीडी हाट है जिसे अभी तक सबसे बड़े तितली के रूप में माना जाता था तो आप याद रखेंगे कि गोल्डन बर्ड विंग जो है उसे अब भारत में 88 सालों के बाद सबसे बड़े तितली होने का दरजा दिया गया है और इसे मुख्य रूप से भारत के पस्चमी घाटों में पाया जाता है इसते पहले हिमालई छेतर में पाये जाने वाले डीडी हाट नामक तितली को सबसे बड़े तितली होने का दरजा दिया गया था तो इसे आप याद रखें दूसरा कथन क्या करता है यह उत्राखंड राज्य की राजकिय तितली है यह गलत है क्यूंकि गोल्डन बर्ड विंग जो है वो पस्चमी घाटों में पाया जाता है और यह करनाटक की राजकिय तितली है यानि कि इस कोस्चन के हिसाब से हम देखें तो दोनों के दोनों कथन गलत है ओप्सन डी इसका सही आंसर होगा तो आप याद रखेंगे गोल्डन बर्ड विंग के बारे में यह जानकारियां आप से पूछी जा सकती है अगर हम बात करें एक अन्यमहत्तपुन बात तो फ् जो उत्राखंड राज्यों में पाया जाने वाला डीडी हाट है जिसे अब तक सबसे बड़ा माना जाता था उसे मेघाले की राजधानी शिलोंग के वानखर तितली संग्रहाले में रखा गया है तो इसे भी आप ध्यान रखेंगे आपको यह पूछा जा सकता है कि वानख प्रियन रेड लीस्ट के अंतरगत लीस्ट कंसर्न यानि कि आपको टेंसर लेने की जरूरत नहीं है इनकी संख्या परयाप्त संख्या में है अभी ऐसे सुचिबद किया गया है तो आप इसे ध्यान रखें यह देखने में कुछ इस प्रकार की होती है इसे आप देख सकते ह हमारे डिसकसन का दूसरा प्रस्ण क्या करता है निमलिखित कत्नों पर विचार करें दो जानकारिया दी गई है आपको सही जानकारी की पहचान करनी है पहला कत्न क्या करता है यह अनिवारिय है कि भारत में अपने कारियों को करने के लिए सभी गैर सरकारी संगठनों को भा सरकारी संगठन यानि कि कोई NGO भारत में कारे करना चाहता है तो उसे केवल सोसाइटी पंजीकरन अधिनियम 860 के अंतरगत पंजीकरत होने की आवसिक्ता नहीं है यदि कोई संगठन धार्मिक बंदोबस्त अधिनियम 1863 या फिर भारते ट्रस्ट अधिनियम के अंतरगत अपन करने की अनुमती दी जाएगी यानि कि किसी संस्थान को NGO के रूप में भारत में कारे करने के लिए भारते पंजीकरन अधिनियम 1860 में पंजीकरत होने की आवसिक्ता नहीं है इसलिए पहला कथन क्या हो जाता है गलत दूसरा कथन क्या कहता है यह अनिवार्य है कि विदेसी अंसदान विनियमन अधिनियम के तहत पंजीकरित होना आशक है यह जानकारी बेलकुल सही है यदि कोई NGO है जो NGO भारत में कारे कर रही है और वो विदेसों से पैसा प्राप्त करती है तो ग्रिह मंत्राले के अंतरगत विदेशी अंसदान विनियमन अधिनियम के तहत उसे कराना होगा तब भी वो जाकर विदेशी सरकारों से या फिर विदेशी संगठनों से पैसा लेगी और भारत में उसे खर्च करेगी तो इसे आपको ध्यान रखना है चुकि आपको सही जानकारी की पहचान करनी थी पहला गलत है दूसरा सही है ओप्सन भी इसका सही आंसर तो आप इसे ध्यान में रखेंगे सबसे पहले हम ये देखते हैं कि FCRA क्या है यानि कि विदेशों से जिन संस्थानों को जिन NGO को पैसा दिया जाता है या फिर प्राप्त करते हैं उनको रेगुलेट करने के लिए भारत सरकार ने क्या प्रावधान किया है तो friends सबसे पहले 1976 में एक कानून लाया जाता है जिसके अंतरगत ऐसे गैर सरकारी संगठन या फिर ऐसे NGO जो विदेशी सरकारों से पैसा प्राप्त करती हैं उनको रेगुलेट करने के लिए इस कानून को बनाया जाता है क्योंकि ऐसा होता था कि विदेशी सरकारों से कुछ संस्थाने पैस प्राप्त करती थी और उन पैसों को भारत में अशांती फैलाने भारत को बदनाम करने इत्यादी के लिए कारे करते थे अभी हाल फिलाल में मतलब 2014 की गवर्मेंट आने के बाद भी आपने सुना होगा कि भारत सरकार के द्वारा बहुत सारे ऐसे NGO थे जो इसी प्रकार से भारत में अशांती फैलाने भारत वास्यों को भढ़काने का कारे करते थे उनको प्रतिबंधित करने के दिसा में भी कारे किया गया था इसी में 2010 के अंतरगत भी कुछ संसोधन किये गये थे यदि ऐसा पाया जाता है कि कोई NGO है जो भारत में अवैध रूप से कारे कर रहा है या फिर बिदेशी सरकारों से पैसा लेकर भारत में अशांती फैला रहा है तो उनके बैंक खातों को फ्रीज किया जा सकता है या फिर बंद किया जा सकता है तो इसे आप ध्यान रखें अगर हम बात करें कि जो NGO होती है वो किस तरह से भारत में कारे करती है तो friends जो NGO होत जो अपने हितों को पूरा करने के लिए बनाता है ये कोई एक वेक्ति बना सकता है या पिर कुछ वेक्तियों का समुह बना सकता है लोग भारत में ऐसे नजाने कितने संगठनों को बना कर रखे हैं लेकिन जितना registered है उसके अनुसार भारत विश्व का सबसे बड़ा NGO वाला देश है तो इसे आपको ध्यान में रखना है तो ये कुछ महत्तपन बाते थी फ्रेंड्स NGO के बारे में NGO को regulate करने के बारे में तो इसे आप ध्यान रखेंगे अभी भारत सरकार के द्वारा इसी संबंधित कुछ और कदम उठाये जाने की प्रावधान सुरू किये गए हैं ताकि भारत में अवाय धरूप से भढ़काने के लिए ये कोई कतिविधी की जा रही है तो उसे रोका जा सके तो इसे आप ध्यान रखेंगे हमारी डिस्किसन का तीसरा प्रसंद क्या कहता है व्यायाम या तो अभ्यास मालाबार निमलिखित में से किस देश के बीच एक स्योक्त सैन्ने अभ्यास है आपको ये बताना है कि मालाबार अभ्यास किन-किन देशों से के बीच में किया जाता है आपके दिएगे ओप्षन में भारत अमेरिका इंडोनेशिया भारत जापान स्रुत्राज अमेरिका जापान भारत स्रिलंका भारत अमेरिका और फ्रांस तो फ्रेंड्स आप याद रखेंगे मालाबार युदह अभ्यास जो की 1992 में सुरू किया गया था मुख्य रूप से भारत और स्रुत्राज अमेरिका के बीच सुरू किया गया था लेकिन 2015 में इसे जापान को भी शामिल कर लिया जाता है यानि कि वर्तमान में जो मालाबार अभ्यास होता है उसमें भारत जापान और सुर्ट राज अमेरिका तीनों देश शामिल होते हैं नीज में क्यों है तो फ्रेंड्स भारत सरकार के द्वारा इस बात को लेकर बात सुरू की गई है कि अब इस संगठन में इस युद अभ्यास में उस्ट्रेलिया को भी सामिल किया जाए क्योंकि उस्ट्रेलिया लाइक माइंडेड कंट्री है तो इसलिए ये काफी महत्तपून है तो इसे आप ध्यान रखें क्वेश्चन पूछा जा सकता है हलाकि युद अभ्यास संब्धित कोई भी प्रस्ण अभी तक UPST के द्वारा नहीं पूछा जा सका है लेकिन इस बात की पूरी संभावना है कि क्वेश्चन पूछा जा सकता है तो आप इसे ध्यान में रखेंगे हमारे डिसकसन का अगला प्रस्ण क्या कहता है पैगोंग त्यसो के बारे में निमलखित कथनों पर विचार करें तीन कथन दिये गए हैं आपको सही कथन की पाचान करनी है पहला कथन कहता है यह रामसार कन्वेंशन के तहत अंतरास्ट महत्व के एक आदरभूमी के रूप में पहचाना जाता है जी नहीं ये गलत है हलांकि पैगोंग त्यसो को रामसार आदरभूमी अस्थल के रूप में सूचिबद करने की दिसा में कारे चल रहे हैं लेकिन वर्तमान में इसे रामसार अस्थल के रूप में सूचिबध नहीं किया गया है इसलिए पहला कथन गलत हो जाता है पैगोंग तेसो के बारे में दूसरा कथन क्या कहता है यह वास्तिक नियंत्रन रेखा यानि कि actual line of control के वास्तिक रेखा पर इस्थित है यह बिल्कुर सही है चाइना के साथ जो actual line of control है वहाँ पर ही यह इस्थित है इसलिए दूसरा कथन बिल्कुर सही है आप इसे map के माध्यम से देखेंगे आप आसानी से समझ लेंगे आपको याद हो जाएगा लेकिन जो जानकारी है उसे सबसे पहले आप देखें तीसरा कथन क्या करता है यह एक खारे पानी का जील है यह आपको थोड़ा अलग लग सकता है कि यदि कोई ऐसा जील जो जम्मू कस्मीर या फिर अब कहें वो लदाक में है और वो खारे पानी का है तो यह आपको चौका सकता है लेकिन आपको याद रखना है ये खारे पानी का ही जील है यानि कि इस question के हिसाब से option B इसका सही answer होगा जो जील है उसका निर्मान हिमालेई हलचल के वज़े से हुआ था एक दरार पढ़ने के बाद इस जील का निर्मान हुआ था ये काफी लंबा है इस जील का लगभग 60% हिस्सा वर्तमान में तिब्बत में है ये एक खारे पानी का जील है यहाँ पर खारा पानी है इसका मतलब यहाँ पर जादातर जय विवित्ता या फिर वनस्पती नहीं पाई जाएगी लेकिन क्रिस्टीसियस यहाँ पर पाए जाते हैं लेकिन पौधे इत्यादी कुछ भी यहाँ पर नहीं पाई जाती मचली इत्यादी कुछ भी यहाँ पर नहीं पाई जाती आप कह सकते हैं कि यहाँ पर जल्य जीवन लगभग शुन्य है जो रामसार अस्थल है उसे उसके रूप में इसे सूचिबध वर्तमान तक नहीं किया गया है तो इसे आपको ध्यान रखना है इस दिसा में कारे चल रहा है यदि इसे रामसार अस्थल जो भारत में वर्तमान में 36 हैं उसके उसमें से एक के रूप में इसे सुचिबद किया जाता है तो ये एक ऐसा रामसार अस्थल होगा जो अंतर देशिय होगा यानि कि ट्रांस बॉंडरी होगा किसी दो देशों के बीच इसके कुछ हिस्सों को लेकर विवाद है जो भारत पाकिस्तान या फिर आप कहें भारत और तिबबत या फिर चीन जिस पर वर्तमान में तिबबत के हिस्से पर चीन के द्वारा अपना क्लेम किया जाता है तो इसे आप मैप के माध्यम से देखें ये अकसाई चीन है जो भार जिसे चीन के द्वारा 1962 के बाद से ही कंट्रोल किया जा रहा है यह एक्ट्वल लाइन ओफ कंट्रोल है इसे आप भी देख सकते हैं और जो जील है पैगोंग तेसो यह यहां पर है इसे आप देख सकते हैं इसका कुछ हिस्सा जो है वो भारत में है और कुछ हिस्सा अकसाई चीन के अंतरगत है जिसे चीन के द्वारा रेगुलेट किया जा रहा है तो यह कुछ महत्तरपुन जानकारियां थी फ्रेंड्स इसके बारे में चूंकि यह च्छेत्र काफी न्यूज में है आपसे इससे सम्बंदित कुछ भी पोस्ट क्वेश्चन पूछा जा सकता है हाल च्छेत्र को क्वेश्चन के रूप में आपसे डिसक्सन किया है आप हमारे प्रेवियस वीडियो या फिर जो हम पीडियेफ उपलब्द कराते हैं उसके माध्यम से आप देखकर रिवाइज कर सकते हैं तो आप ध्यान रखें हमारे डिसक्सन का पांचवा और अंतिम प्रस जान करनी है पहला कहता है यह अंतरास्ट स्वास्थ के लिए जिम्मेदार संक्तरास्थ की एक विशेस एजनसी है यह बिल्कुल सही है यह संक्तरास्थ की एक विशेसी क्रित यानि की स्पेसलाइजड एजनसी के रूप में कारे करती है पूरे विश्व के स्वास्थ मामलो की देखरेक करती है, पहली जानकारी WHO के बारे में बिलकुल सही है, दूसरा कथन कहता है WHO की स्थापना साथ अप्रेल 1948 को हुई थी जिसे विस्तो स्वास्थ दिवस के रूप में मनाया जाता है यह जानकारी भी बिलकुल सही है, WHO इसकी स्थापना 1948 में की गई उसके बाद ये 7 अप्रेल से अपना कारे करना सुरू करता है और जिस दिन से इसने अपना कारे करना सुरू किया उसी दिन से इसे 207 दिवस के रूप में मनाया जाता है और ये आज भी 7 अप्रेल को 207 दिवस के रूप में मनाया जाता है तो आप याद रखेंगे तीसरा कतन क्या करता है WHO का मूल संगठन संगतरास्ट आर्थिक और समाजिक परिसद है ये जानकारी भी बिल्कुल सही है WHO यानि कि World Health Organization इसका पहले जो नाम था वो संगतरास्ट आर्थिक और समाजिक परिसद था ये सुरू में इसी संगठन के नाम से कारे करता था आगे चल कर इसका नाम विश्व स्वास्त संगठन कर दिया गया चौधा कतन क्या करता है इसका मुख्याले वोसिंग्टन डीसी जो यूएस के अंतरगत है सुप्त राज अमेरिका में है ऐसा बता रहा है ये गलत है क्यूंकि डब्लू एचो का जो हेड़क्वाटर है जो मुख्याले है वो जनेवा सिर्जा लाइन में है तो इसे आप ध्यान रखेंगे तो डब्लू एचो से सम्मधित कुछ महत्तपुन जानकारियां थी क्यों न्यूज में है ये बतानी की आउशकता आपको नहीं है डब्लू एचो से अब ट्रम्प की घोशना के बाद अधिकारिक तोर पर अलग हो गया है अमेरिका इसलिए ये न्यूज में है ऐसे भी महामारी के दोर में ये लगातार न्यूज में बना हुआ था क्वेस्चन पूछा जा सकता है आप ध्यान में रखेंगे ये जो संगठन है उसमें 194 देश हैं जो सदस्चे हैं वर्तमान में अब 193 हो गये हैं क्योंकि सुइंक राज अमेरिका इससे बाहर हो गया है तो आपको ये भी आद रखना है क्योंकि एक सदस्चे के बाहर होने के वज़र से ये न्यूज में है इसलिए पूछा जा सकता है कि इसमें 193 देश हैं 150 ऐसे देश हैं जहां पर इसके कार्याले थे लेकिन ये भी अब 149 हो जाएंगे क्योंकि सदस्चे राज अमेरिका में जो इसका कार्याले था उसे हटा दिया जाएगा हलांकि डबलू एच्चों ने इसकी घोषना नहीं की है लेकिन ट्रम्प के द्वारा ऐसा कहा गया है कि आप यहां से वापिस चली जाएं तो देखना होगा कि क्या होता है छे छेत्रों में इसके छेत्रे कार्याले हैं जहां से ये अपना कार्य करता है ये एक अंतर सरकारी संग्ठन के रूप में कार्य करता है जहां पर पूरे विस्व के जो अलग-अलग देश हैं वहां के स्वास्त मंत्री जब कभी भी इसके अंतरगत वैठक होती है या फिर कुछ महत्वपन मुद्दाओं पर चर्चा होती है तो जाते हैं और बात विचार करते हैं तो इसे आप ध्यान रखें तो friends ये हमारा आज का discussion था हम आज के अपने discussion को यही रोगते हैं अच्छा सोरी यहाँ पर कुछ और टॉपिक है जो मिसलीनियस है उतनी महत्वपन नहीं है लेकिन है आप इसे देख लें सबसे बहले open sky agreement ये क्या होता है तो friends open sky agreement किसी देश किसी दो देशों के पीच या फिर किसी देश और किसी संगठन के बीच हो सकता है इसके अंतरगत जो हवाई सेवाएं है चाहे वो कारगो सेवा हो या फिर यात्री सेवा हो उसके आवागमन के लिए अनुमती देने के लिए इस समझोते को किया जाता है भारत वर्तमान में सार्क देशों के साथ open sky agreement करता है इसके अंतरगत जो सार्क देश है वहाँ की जो हवाई सेवाएं है वो भारत में अन्यमित रूप से जितनी यात्राएं करना चाहते हैं कर सकते हैं जितनी हवाई जहाजें भारत में आना चाहती हैं आ सकती हैं और भारत से भी इसी तरह से चितनी यात्राएं या फिर हवाई जहाज चाहे वो यात्रियों को लेकर जाए या फिर कारगो को लेकर जाए वो आ जा सकती है तो इसलिए Open Sky Agreement एक ऐसा समझोता है जो कारगो या फिर यात्री सेवाओं के लिए अन्यमित तोर पर आवागमन की अनुमती देता है तो इसे आप ध्यान रखेंगे न्यूज में क्यों है कि UAE जो की एक भारत समकच लाइक मैंडेट कंट्री है उसने कहा है कि हम भारत के साथ Open Sky Agreement करना चाहते हैं तो इसलिए ये न्यूज में था आप इसे ध्यान में रखेंगे इतना महत्वपुन नहीं है ऐसा ही एक और टॉपिक है E-Commerce के अंतरगर जितने भी पोर्टल के द्वारा खरीद विकरी की जाती है अब उभोकता मामलों के मंत्राले के द्वारा ये कहा गया है कि वैसे उत्पाद जिनको ओनलाइन बेचा जाता है उन पर वो वस्तु कहां से बनी हुई है कहां उसका निर्मान हुआ है उसे भी लिखा जाए तो ये बात कहा गया है तो इसलिए ये न्यूज में है हलांकि भारत में लीगल मैट्रोलोजी पैक्सड Commodities Rule 2011 है इसके अंतरगत जो पैक्ड सामान होते है उनको अपने पैक्ड वस्तु के बाहर कुछ चीजों को लिखना है जैसे उसके अंदर कौन सा सामान है किन-किन चीजों को मिला कर बनाया गया है निर्मान का महीना कौन सा है किस साल में बनाया गया है उसकी MRP यानि कि Maximum Retail Price क्या है इन सब को लिखना आउशक है लेकिन जल्द ही आप ये देखेंगे कि वो वस्तु कहां बनी है या तो किस सहर में बनी है किस देश में बनी है उसको भी लिखा जाएगा क्योंकि Commerce Ministry के अंतरगत तो ये खतम हो गया इसे आप याद रखें हम आज के अपने discussion को यही रोकेंगे Friends PDF के लिए आप जान रहे हैं कहा है description box में जाए वहाँ पर सीधा सीधा link दिया गया है आप उसे download कर लें Thank you